दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए panja fry की रेसिपी लेके आई हूँ। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही स्वाद आता है खाने में। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक के जी पंजा लिया है। पंजे को आप कम ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसको मैंने अच्छे से धोकर के साफ़ किया है पानी से। उसके बाद दोस्तों, हम इसकी जो ऊपर की चमड़ी होती है, गर्म पानी से निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसी तरह से इसे आप गर्म पानी से साफ़ कर लें। दोस्तों, मैंने साफ़ करने का भी वीडियो बनाया है। अगर अभी तक वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। इसके हम नेल काट देंगे। दोस्तों, इसका नेल काटना बहुत ज़रूरी होता है, तो आप इसका नेल ज़रूर काटें। तो हम ऐसे एक एक करके सारे नेल को कट कर लेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे दिए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। दोस्तों, पंजे तो आप बहुत तरीके के बना के खाए होंगे, पर अगर इस तरीके से आप बना के खाएंगे तो बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा और आप बार-बार बना के खाना चाहेंगे। आप क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम चीरा लगाएंगे। तो इस तरह से देखिए, इसी तरह से हम चीरा बीच-बीच में लगा देंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, जो हम कुछ मसाले ऐड करेंगे इसमें अंदर तक सोखेगा और स्वाद बहुत अच्छा ले आएगा। तो इसलिए इसमें चीरा लगाना बहुत ज़रूरी है इस रेसिपी में। तो ये देखिए कहाँ कहाँ आपको चीरा लगाना, आप देख सकते हैं, ध्यान से देखना। इस तरह से लगाना और हल्के हाथ से लगाना। अगर तेज़ी से आप चीरा लगाएंगे दोस्तों तो क्या होगा, ये कट के अलग हो जाएगा। तो आप हल्के हाथ से इस तरह से चीरा लगाएंगे, देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से लगाना है। मैं आपको एक और चीर के दिखा देती हूँ कि आपको किस तरह से करना है, तो आप ध्यान से देखना। तो ये देखिए, एक पूरा बीच में लगाना है इस तरह से, उसके बाद इधर लगाना है, फिर उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद दोस्तों जो लास्ट का कोना होता है वहाँ पे आप ज़रूर लगाएं। उसके बाद पीछे हल्का हल्का से लगाएंगे। तो ये देखिए इसी तरह से आपको लगाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने सारे पंजे में चीरा लगा लिया है। आधा चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर तीखा वाला डालेंगे। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से कम हल्दी का पाउडर। बस इतना ही मसाला ऐड करेंगे। उसके बाद हल्का सा पानी का छींटा मारेंगे और हम अच्छे से मसाले को पंजे में मिलाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से मिलाएंगे तो सारे अच्छे से नमक, मिर्च और हल्दी सब में लगा देंगे। दोस्तों वैसे तो मैंने पंजे की बहुत अलग-अलग रेसिपी बनाई हूँ, अगर अभी तक वो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों मसाले हम रगड़ के लगाएंगे क्योंकि इसमें जितने अच्छा मसाला रहेगा उतना ही ज़्यादा अच्छा स्वाद आएगा। तो आप इसे अच्छे से ही मसाला लगाएं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं किस तरह से लगा रही हूँ, आपको भी इसी तरह से इसमें मसाला लगा के तैयार करना है। तो जैसे दोस्तों आप देख ही सकते हैं इसमें कितने अच्छे से मसाले घुसे हुए हैं, इसी तरह से आपको इसे तैयार करना है। अब चलते से हम बनाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आग जलाया है, दोनों तरफ दो दो ईंटा रखा है, इसके ऊपर हमने जाली रखा है। आग जैसे ज़्यादा होगी उसके बाद उसका हम आग बंद कर देंगे, जो जलेगा आग हल्की हल्की जलती रहे। उसके बाद दोस्तों हम पंजे इस तरह से फैला देंगे इसके जाली के ऊपर।
दोस्तों, एक बार में ज़्यादा आग हम नहीं जलाएँगे, नहीं तो क्या है, पंजे जल्दी से जल जाएँगे और अंदर तक अच्छे से पकेगा नहीं। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना कि आग हल्की जलती रहे, चिंगारा जितना अच्छा रहेगा उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जैसे एक तरफ़ ये हो जाएगा वैसे से हम एक एक करके पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से एक तरफ़ हो गया है। इसे हम दूसरी तरफ़ भी अच्छे से सेक लेंगे। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट दिख रहा है ये। तो हल्का सा ऐसे हम पलट के इसको एक बार और सेक लेंगे। दोस्तों, जितना स्वादिष्ट ये दिख रहा है उतना ही स्वाद इसका खाने में भी है। एक बार आप ज़रूर बनाएँगे तो पता चल जाएगा कि इसका कितना अच्छा स्वाद आता है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, जो आग जल रही है वो हम इसमें से बाहर कर देंगे, मतलब इसमें आग नहीं जलती होनी चाहिए। इसे हम जितनी आग जल रही है वो सब निकाल देते हैं चिमटे से। सारी आग निकालने के बाद दोस्तों जो बगल के एक एक ईंटें हैं वो हम निकाल देंगे। सिर्फ नीचे चिंगारा होना चाहिए, आग का जो कोयला का चिंगारा होता है वो होना चाहिए। तो दोनों तरफ से हम ईंटें निकाल देंगे। अब इसे हम ऐसे चिंगारे पे थोड़ा सा सेकेंगे दोस्तों, इसे जलेगा भी नहीं और अच्छे से ये पकेगा भी चिंगारे पे। तो ऐसे हम इसे पाँच मिनट और सेक लेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पक गया है, दोनों तरफ अच्छे से लाल हो गया है। ये देखिए ये अच्छे से सिक गया है, मतलब अगर नहीं पका है दोस्तों अच्छे से तो आप इसे थोड़ी देर चिंगारे पर और छोड़ दें, अच्छे से ये पक जाएगा। तो हम जो पक गए हैं वो सब निकाल लेते हैं, नहीं तो ज़्यादा जल जाएगा तो जिठाइन आने लगेगा, मतलब स्वाद अच्छा नहीं आएगा। तो हम एक एक करके सारे पंजे को निकाल लेंगे। जो नहीं सीखे थे दोस्तों यहाँ पे मैंने इसको लास्ट में निकाला है। तो यहाँ पे सारे पंजे रेडी हैं, चलते हैं चटनी बना लेते हैं। तो सिल पर रखेंगे दोस्तों लाल मिर्च सूखी वाली, उसके बाद लहसुन की कुछ कलियाँ रखेंगे, उसके बाद आधा चम्मच नमक, उसके बाद दोस्तों इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। दोस्तों जब आप इस पंजे को भूंजे तब इस चटनी को ज़रूर बनाएँ, क्योंकि इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा इस रेसिपी में। इसको अच्छे से पीस लेते हैं। दोस्तों इसको जब चटनी आप बना रहे हैं तो सिलबट्टे पे ही बनाएं, ज़्यादा स्वाद आएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, कटोरी में रख लेंगे। उसके बाद दोस्तों चलते हैं इसको सर्व करते हैं। तो तैयार है चटनी हमारी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने इसको सर्व कर लिया है चटनी के साथ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि कितना कड़क और कितना अच्छा ये पका और कितना अच्छा हुआ भी है। तो ये देखिए दोस्तों ये कितने आराम से टूट जा रहा है, बहुत ही अच्छे से पक गया है, क्योंकि इसमें हमने चीरा लगाया था इसलिए इतने अच्छे से ये आसानी से टूट भी जा रहा है और पका भी है। तो आप इस तरह से चटनी के साथ इंजॉय कीजिए। और दोस्तों मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये पंजे वाली रेसिपी कैसी लगी, और आप बनाइएगा, खाइएगा और अपने दोस्तों में ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा।